अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल अखंड मंथन। भविष्यवाणियों के कार्यक्रम कालचक्र के अंतर्गत जैसा कि हमने एक वेब सीरीज प्रसारित की थी विदेशी भविष्यवेत्ताओं की भविष्यवाणियों पर आधारित, तो इसके सीजन एक में हमने कुल पंद्रह एपिसोड प्रसारित किए थे, जिसे आप दर्शकों ने काफी पसंद किया था। अब इसी विदेशी भविष्यवक्ताओं की भविष्यवाणियों पर आधारित वेब सीरीज के दूसरे सीजन का आज से हम शुभारंभ करने जा रहे हैं। तो दूसरे सीजन के पहले एपिसोड में देखिए कुछ अन्य विदेशी भविष्यवक्ताओं की वो भविष्यवाणियां जिसमें उन्होंने वर्ष 2024 और उससे आगे आने वाले समय को लेकर अपनी ज्योतिषी और साइकिक गणना प्रस्तुत की है। तो चलिए आरंभ करते हैं आज के एपिसोड का। तो ऐसा माना जा रहा है कि वर्ष 2024 में गाजा और इजराइल के मध्य युद्ध विराम हो सकता है और रूस और यूक्रेन किसी समझौते पर सहमत हो सकते हैं। यद्यपि इसकी संभावना कम ही दिखाई दे रही है, किंतु कुछ ज्योतिषियों का ऐसा मानना है कि रूस यूक्रेन पर युद्ध की आग बरसाना तो कम कर सकता है या फिर इसकी गति तेज भी हो सकती है। एक विदेशी भविष्यवक्ता वियान का मानना है कि 2024 में अधिकांश स्थानों पर पृथ्वी अधिक सूख जाएगी, किंतु कुछ स्थानों पर ऐसी विभीषक बाढ़ आएगी कि लाखों लोग डूबकर मारे जाएंगे। वियान के अनुसार चीन भय से पीला पड़ जाएगा, लेकिन वह दक्षिणी चीन सागर में संघर्ष की स्थितियां बढ़ा सकता है। इसी के बाद दुनिया के कई देश चीन के विरुद्ध खड़े हो जाएंगे, अतः चीन का भयभीत होना भी एक स्वाभाविक घटना मानी जाएगी। अमेरिका के एक समाचार पत्र इकोनॉमिस्ट में छपी एक भविष्यवाणी में यह भी कहा गया है कि नवंबर 2024 में होने वाले अमेरिकी चुनाव में ट्रंप के राष्ट्रपति बनने की संभावना तीन में से एक प्रतिशत है। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के परिणाम जनवरी 2025 तक घोषित होंगे, किंतु इतना तय है कि अमेरिकी राष्ट्रपति के चुनाव में जो भी चुना जाएगा उसका पूरा प्रभाव वैश्विक स्तर की सियासी, आर्थिक, भौगोलिक स्थिति पर एक बड़ा प्रभाव पड़ने जा रहा है। इसी के साथ रूस में भी रूसी राष्ट्रपति पुतिन के भाग्य का निर्णय रूसी मतदाता के साथ-साथ अमेरिकी मतदाता भी करेंगे। इधर समाचार एजेंसी रॉयटर्स ने भी ये भविष्यवाणी भारत में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर की है। रॉयटर के अनुसार अप्रैल मई 2024 में भारत में होने वाले लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं और ऐसा उस स्थिति में होने जा रहा है जबकि देश में उच्च मुद्रास्फीति और बेरोजगारी की समस्या को लेकर भारत में आवाज उठाई जा रही है। फिर भी इन दोनों मुद्दों को दरकिनार कर मोदी तीसरी बार पीएम का पद हासिल करने जा रहे हैं। इधर वॉइस ऑफ अमेरिका ने ईरान में होने वाले चुनाव पर एक भविष्यवाणी की है कि नई संसद के लिए मार्च में चुनाव हो सकते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि सितंबर 2022 में महसा अमीनी की मृत्यु के पश्चात हुए राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन के बाद ये पहला मतदान होगा, लेकिन इस चुनाव में सत्ता पर कब्जा रूढ़िवादी ग्रुप का ही होगा।
इसी के साथ वॉइस ऑफ अमेरिका ने ब्रिटेन में होने वाले आम चुनाव को लेकर यह भविष्यवाणी की है कि अक्टूबर 2024 तक ऋषि सुनक प्रधानमंत्री के पद से हटाए जा सकते हैं या फिर वहां के आम चुनाव में उन्हें पराजय का सामना करना पड़ सकता है। इसी समाचार एजेंसी द्वारा यह भी भविष्यवाणी की गई है कि इजराइल तमाम अंतर्राष्ट्रीय दबावों के बाद भी हमास को पूरी तरह से जड़ से समाप्त करने की मुहिम में वर्ष 2024 के अंत तक जुटा रहेगा और गाजा में युद्ध विराम की अभी कोई संभावना नहीं दिखाई दे रही है। इजरायली प्रधानमंत्री नेतन्याहू का भी कहना है कि वे किसी भी कीमत पर गाजा पर अपना नियंत्रण कम करने वाले नहीं हैं। यद्यपि ये भी आशंका व्यक्त की जा रही है कि तमाम दबावों के बाद भी वे गाजा की समग्र सुरक्षा की जिम्मेदारी स्वयं ही निभाएंगे और एक आशंका ये भी हो सकती है कि वे गाजा पर नियंत्रण के लिए किसी अरब या अंतर्राष्ट्रीय बल या फिर फिलिस्तीनी प्राधिकरण को भी सौंप सकते हैं। इधर रूस और यूक्रेन युद्ध को लेकर भी ये आशंका व्यक्त की जा रही है कि रूस और पूर्वी यूरोप में भी एक बड़ी झड़प हो सकती है जो कि कुछ समय पश्चात युद्ध का रूप धर सकती है। इधर यूक्रेन के commander in chief general Valery Zaluzhny ने भविष्यवाणी की है कि रूस और यूक्रेन का युद्ध अब एक ठहराव वाले मोड़ पर पहुंच गया है, फिर भी वे किसी सकारात्मक मोड़ तक पहुंचता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। उनके अनुसार यूक्रेन और रूस इस युद्ध में किसी रचनात्मक मोड़ पर इस वर्ष भी नहीं पहुंचने वाले हैं। इधर रूस जिस हिसाब से अपने रक्षा खर्च पर अपनी जीडीपी के 6% को रक्षा उपकरणों पर खर्च करने का ऐलान करके उसने ये जता दिया है कि अभी वह यूक्रेन में हार मानने वाला नहीं है। इधर समाचार ये भी प्राप्त हुआ है कि पुतिन यूक्रेन में किसी नतीजे पर ना पहुंचने के कारण वे परमाणु बम से हमला करने की धमकी भी दे चुके हैं। विशेष रूप से उन्होंने कहा है कि यदि यूरोप और अमेरिका की ओर से यूक्रेन को सैन्य मदद बंद नहीं की जाती तो वे इस युद्ध को एक मोड़ पर पहुंचाने के लिए परमाणु बम से हमला भी कर सकते हैं। इधर द इंटरप्रेटर की रिपोर्ट में कहा गया है कि आने वाले साल में यूक्रेन के लिए राजनीति कठिन साबित होगी। राष्ट्रपति अभियान की गर्मी में अमेरिका से निरंतर समर्थन सुर्खियों में रहेगा, जबकि द गार्जियन ने भविष्यवाणी की है कि पुतिन अपने आप को दोबारा राष्ट्रपति चुने जाने की मुहिम में लामबंदी करना आरंभ करेंगे। यद्यपि इसी बीच यूक्रेन को भी ये तय करना होगा कि वह अपने देश में चुनाव कराए या नहीं। इधर वॉशिंगटन पोस्ट ने भविष्यवाणी की है कि यूक्रेन पर रूस से समझौता करने का दबाव अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अधिक पड़ने वाला है। एक और भविष्यवाणी में यह भी कहा गया है कि 2024 के अंत तक कई देशों में उड़ने वाली कारें चलनी आरंभ हो सकती हैं। सीएनबीसी की एक रिपोर्ट में भी हवाई यातायात के बढ़ने की संभावना व्यक्त की गई है। इसी के साथ ये भी भविष्यवाणी की गई है कि यदि उड़ने वाली कार 2024 के अंत तक आसमान में नहीं उतारी गई तो भी 2024 में चंद्रमा पर मानव मिशन भेजा जा सकता है। इधर नासा का आर्टेमिस 2 नवंबर में लॉन्च होने वाला है, जो कि चंद्रमा की परिक्रमा करके पृथ्वी पर लौट आएगा, लेकिन चंद्रमा की सतह पर उतरे बिना।
दस दिवसीय यात्रा को भविष्य के मिशनों के लिए स्पेस लॉन्च सिस्टम, रॉकेट और ओरियन अंतरिक्ष यान का परीक्षण करने के लिए डिजाइन किया गया है। तो दर्शकों, विदेशी भविष्यवक्ताओं की भविष्यवाणियों के दूसरे सीजन के पहले एपिसोड में आज बस इतना ही। मिलते हैं इसी सीरीज के दूसरे एपिसोड में, किंतु हम आपसे अनुरोध करेंगे कि यदि आपको हमारे चैनल का कंटेंट अच्छा लग रहा है और ये सीरीज आपको अच्छी लग रही है तो इस विषय में आप अपनी राय हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर भेज सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप हमारे ईमेल आईडी अखंड मंथन at the rate Gmail dot com पर भी अपने संदेश प्रेषित कर सकते हैं। दर्शकों, हम आपसे अनुरोध करेंगे कि हमारे चैनल को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।